देश जूनी की बड़ी खबरों के बात करते हैं भारत में चीनी वायरेस के 1091 मामले सामने आ चुके हैं जिस में से सव मरिज पूरी तरह ठीक हो चुके हैं और 39 लोगों की मौत हो चुकी है वहीं दोस्तों बात करें पूरी दुनिया की तो पूरी दुनिया में 7,43,000 लोग इस चीनी वाइरस के मरीज हो चुके हैं वहीं दोस्तों दुनिया भर में 35,000 लोग की इसमें मौत भी हो चुकी है और 1,47,000 लोग इस वाइरस से पूरी तरह ठीक भी हो चुके हैं चीनी वाइरस को लेकर दिल्ली सरकार का एक बड़ा फैसला आया है चीनी वाइरस के वज़े से दिल्ली सरकार ने एक बड़ा फैसला लिया है कि दिल्ली के नरसरी से लेकर आठी तक के सभी सरकारी उसकूलों के विद्यारतियों को बिना परिक्षा के ही पास किया जाएगा वहीं दिल्ली सरकार ने गरीबों को बिना राशन काड़ के भी राशन देने का इंतिजाम कर रही है और इसी हपते उसकी वेवस्ता भी कर ली जाएगी दूसरी तरफ राशन में हेरा फेरी करने वाले जनकपुरी के एक डीलर पर F.I.R. दर्ज कर गिरपतारी का आदेश भी जारी कर दिया है मोग के मंतरी अर्विनित के जरिवाल ने एक बार फिर से अपिल की है कि इस वक्त सबसे बड़ी देश की शिवा है जो कि आप लोग घर से बैट कर कर सकते हो वहीं दोस्तो आज सोने चांदी की भाव में बड़ा बदलाव देखने को मिला है दोस्तो आज सोना सस्ता हुआ है तो कितना सस्ता हुआ है चलिए जान लेते हैं दोस्तों सबसे पहले हैं बात कर लेते हैं आज कि चान्दी के भाव के भारे में आज बाईसकेट सोने के भाव में गिरावट देखने को मिली है आज 22 कर सोने के 100 गराम में 4,020 रुपया भाव घट गिया है तो अब दोस्तों में बात के लिए आज के 24 कर सोने के भाव के बारे में 24 कर सोने के आज 1 गराम का भाव है 4,339 रुपय 8 गराम सोने का आज भाव है 34,649 रुपय 10 गराम सोने का आज भावे 43,299 रुपए 100 गराम सोने का आज भावे 4,32,990 रुपए दोस्तो कल 24 कर सोने के सावगरू का भाव ता 4,37,2 रुपए और आज ये 4,32,990 रुपए तो आज 24 कर सोने के 100 गराम में 4,210 रुपए भाव घट गया है जी हाँ दोस्तो 4,210 उर्प्या भाव आज सोने के भाव में घट गया है तो दोस्तो आज सोने के भाव में गिरावड देखने को मिली है अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें और ऐसे ही रोज सोना चानी के ताज़ा भाव जानने के लिए आप लोग हमारे त्यालों को सब्सक्राइब करके घंटी के बटन को जरूर दबाएं और आप लोग हमारे इस वीडियो को कौन से सिटी कौन से गाउं या फिर कौन से सहर से देख रहे हो आप लोग हमें कमेंट करके जरूर बताएं पुरा वीडियो दिखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद